तो किसान भाइयों, बारिश में नाइट्रोजन कंट्रोल करना क्यों जरूरी होता है? ज्यादातर आप ऐसे सोचते हो कि भाई अब मैं मेरी फसल को यूरिया दूं या फिर अमोनियम सल्फेट दूं, कैल्शियम नाइट्रेट दूं, यानी कि किस तरीके से मैं मेरी फसल को नाइट्रोजन दूं जिससे मेरी फसल अच्छी हो जाए। लेकिन बारिश के मौसम में हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि बारिश के मौसम के अंदर आपको नाइट्रोजन कंट्रोल करना बहुत जरूरी है, और वो क्यों जरूरी है ये आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाले और साथ ही साथ वो कैसे करना है ये भी बताने वाले। संक्षिप्त में अगर बताया जाए, कोई भी चीज अगर सही मात्रा में अगर हमें मिले या फिर हमारी फसलों को मिले तो वो अच्छी होती है, लेकिन हद से ज़्यादा अगर वो बढ़ गई तो उसका नुकसान हमारी फसलों को या फिर हमको भी होता है। तो इसी टॉपिक के ऊपर हमारा आज का ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। वीडियो अच्छा लगने ही वाला है आपको, जहाँ पे भी अच्छा लगे लाइक जरूर कर देना। तो बारिश में नाइट्रोजन कंट्रोल क्यों जरूरी है, इसका सबसे पहला कारण ये कि, कि जो हमारी अलग-अलग प्रकार की फसलें, आप कोई भी फसल करते हो, आप देखना आपने जो भी देसी वैरायटी अपने पहले के ज़माने में की थी, मतलब पहले के ज़माने यानी कि 10, 12, 15 साल पहले जो भी एक देसी वैरायटीज आती थी अलग-अलग फसलों के अंदर, उनकी ग्रोथ ज़्यादा नहीं हो पाती थी, वो धीरे-धीरे करके बढ़ती थी वो फसलें। लेकिन आजकल देख रहे हो, आज बिना खाद के भी आपकी फसलें बहुत अच्छी तरीके से ग्रो करती है, तो बिना नाइट्रोजन के भी ग्रो करती है। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि बारिश में नाइट्रोजन कंट्रोल क्यों जरूरी है? तो यहाँ पे सबसे पहली बात ये आती है कि आजकल सभी वैरायटी के अंदर विगर ज्यादा होती है। अभी विगर किस क्या किस खेत की मूली, तो इसको समझ लो। विगर मतलब क्या होता है, आपकी फसल की ग्रोथ की कैपेसिटी को विगर कहा है, कहते हैं, यानी कि ज्यादा एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होता है, यानी कि हद से ज्यादा ग्रोथ होता है, उसको विगर कहते हैं। तो ये आजकल की जो हाइब्रिड वैरायटीज है उनके अंदर विगर बहुत ज्यादा होती है। तो विगर यानी कि फसल हद से ज्यादा बढ़ गई तो आपका नुकसान कैसे होता है ये समझ लो। हमने बताया जैसे कि वेजिटेटिव ग्रोथ, रिप्रोडक्टिव ग्रोथ, तो वो रेशो भी यहाँ पे बिगड़ जाता है। ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट क्या है आपको बता देता हूँ कि इससे रोग और कीटकों का अटैक बढ़ जाता है। अभी पहले हम ये जानेंगे कि कंट्रोल करना क्यों जरूरी है नाइट्रोजन को, और बाद में ये जानेंगे कि भाई इसको कंट्रोल कैसे करना है। तो सबसे पहले अगर विगरस वाली वैरायटी तो हमने चुनाव तो कर ही लिया है, उसमें भी हमारी हल्की ज़मीन होगी तो उसमें भी दो गुना तेजी से पौधा पहले से ही बढ़ता है। और साथ ही साथ अगर हम हमारी फसलों को नाइट्रोजन देते हैं तो उस फसल के अंदर और भी नाजुकपन आ जाता है और उससे रोग ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अभी कुछ किसान कहेंगे तो भाई बारिश में हम नाइट्रोजन देते नहीं तो कहाँ से नाइट्रोजन बढ़ेगा। तो बारिश के मौसम के अंदर जो भी बारिश गिरता है उस बारिश से क्या होता है, आपके जमीन के अंदर जो भी सूक्ष्म जीव होते हैं उनकी प्रक्रिया ज्यादा तेज गति से चालू हो जाती है। सबसे पूरे साल में सबसे तेज गति आपके बारिश के मौसम में होती है सूक्ष्म जीवों की, चाहे वो अच्छे हो या फिर बुरे हो। तो ये जो सूक्ष्म जीव एक्टिव हो जाते हैं बारिश के मौसम के अंदर, जो बारिश का पानी आपकी जमीन के अंदर जाते ही, उन सूक्ष्म जीवों के द्वारा नाइट्रोजन की निर्मित बहुत ज्यादा मात्रा में हो जाती है। तो वही नाइट्रोजन आपका फसल अपटेक भी करता रहता है। मतलब पहले से ज़मीन अगर हल्की होगी तो उसमें वो ज़मीन का प्रक्रिया से भी आपका पौधा बढ़ता है। ऊपर से सभी प्रकार की वैरायटी अभी विग्रस है, यानी कि ज़्यादा ग्रोथ वाली है, ऊपर से आपके सूक्ष्म जीवों के द्वारा भी नाइट्रोजन मिल रहा है। और ऊपर से एक और चीज़ मैं ऐड कर देता हूँ, आपको टॉनिक इस्तेमाल करने की भी ज़्यादा एक इच्छा होती है और आपके बेसल डोज के अंदर भी आप टॉनिक इस्तेमाल करते हैं। तो इन सभी के एकत्रित परिणाम से क्या होता है, आपकी फसल की फसल की जो पत्तियां है, आपकी फसल नाजुक बन जाती है और वह नाजुक बनने के बाद रोग और कीटकों का बहुत ज़्यादा हैवी अटैक होता है। और वह अटैक अगर रोकना है तो हमें दो चीज़ें करनी होगी। सबसे पहले ये जो बढ़ता हुआ नाइट्रोजन है उसको रोकना होगा। नाइट्रोजन एक हद तक आपकी फसल को अच्छा रहता है, लेकिन हद से ज़्यादा बढ़ गया तो वह नुकसान देता है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस नाइट्रोजन को रोकना है। तो इस नाइट्रोजन को रोकने के लिए हम क्या कर सकते हैं ये भी जानेंगे, और साथ ही साथ इस नाइट्रोजन को कंट्रोल करते हुए आपको आपकी पत्तियों को रब बनाना है। जितना ज़्यादा रब बना सकते हो उतना ज़्यादा रब बनाओ, उनको मोटा और सख्त बनाओ। तो कैसे बनाना है ये भी जान लेते हैं। तो सबसे पहले नाइट्रोजन को कंट्रोल करने के लिए आपको पता है कि सबसे तेज नाइट्रोजन को कंट्रोल करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं पोटेशियम शोनाइट। अगर आपके एरिया के अंदर पोटेशियम शोनाइट अवेलेबल नहीं है तो आप एमओपी प्लस मैग्नीशियम सल्फेट का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके ज़मीन के अंदर क्लोराइड का प्रॉब्लम है तो आप एसओपी प्लस मैग्नीशियम सल्फेट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। शोनाइट की मात्रा कितनी रखनी है ये भी आप अच्छे समझ जाओ। मैग्नीशियम सल्फेट, एमओपी, एसओपी की मात्रा कितनी रखनी है ये भी सवाल बनता है। तो अभी देखो, आपकी फसल जितनी तेज गति से बढ़ रही है, जिसका उसका विगर जितना ज़्यादा बढ़ गया है, उतना ही डोज आपको शोनाइट, एमओपी, एसओपी या फिर मैग्नीशियम सल्फेट का बढ़ाना होगा। कम से कम आपको पाँच से सात किलो से स्टार्ट करना होगा। अगर आपके फसल के अंदर कोई सड़न की समस्या है, कोई रोगों का अटैक हो रहा है, कीटकों का अटैक हो रहा है और आपकी जो फसल की जितनी भी पत्तियां है उतनी भी ज़्यादा हद से ज़्यादा नाजुक है, तो आप इसको दस किलो तक बढ़ा सकते हो पोटेशियम शोनाइट के डोज को प्रति एकड़ के हिसाब से। इसी के साथ साथ आप अपने फसल के अंदर अगर ड्रिप लाइन फैलाई होगी तो आप मैग्नीशियम सल्फेट और एमओपी का भी एप्लीकेशन कर सकते हो। अगर शोनाइट नहीं मिलता है आपके एरिया में तो एमओपी आप पाँच दस किलो, पाँच से दस किलो ये प्रति एकड़ के लिए, और साथ ही साथ मैग्नीशियम सल्फेट भी आप पाँच से दस किलो एक एकड़ के हिसाब से दोनों को मिक्स करके भी आप अपनी फसल को देते हो तो नाइट्रोजन बहुत अच्छे से कंट्रोल में हो जाता है। ये हो गया हमारा जमीन का नाइट्रोजन का आ, मतलब ब्रेक करा दिया हमने, जो भी अपटेक हो रहा था वो। अभी जो फसल में फसल ने अपटेक कराया हुआ है उसको कंट्रोल कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको स्प्रे लेना पड़ेगा मॉलिब्डेनम का। तो मॉलिब्डेनम जिसे संक्षिप्त में एमओ कहते हैं, मतलब ये अंग्रेजी में एमओ कहते हैं, इसका फुल फॉर्म होता है मॉलिब्डेनम। तो ये दो फॉर्म में आता है, एक पोटेशियम मॉलिब्डेनम आता है, एक अमोनियम मॉलिब्डेनम आता है। तो इसका अगर हम छिड़काव करते हैं तो हमारे फसल के अंदर नाइट्रोजन ज्यादा जो अपटेक हो चुका होता है उसका पचन हो जाता है, उसका जो भी एक साइड इफेक्ट है वो खत्म हो जाता है, तो आप मॉलिब्डेनम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तीसरा पॉइंट क्या करना है, हमारी पत्तियों को हमें ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत बनाना है, तो उसके लिए आप अलग-अलग प्रकार की दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि झेड़ा अठहत्तर हो गया या फिर रोको हो गया, कुमानिल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना हो गया, कैप्टन जो कि टाटा एलिस का कैप्टअप के नाम से आता है उसका भी इस्तेमाल करके आप पत्तियां रब कर सकते हो, सिलिकॉन का भी इस्तेमाल करके आप पत्तियां रब कर सकते हो। तो इस तरीके से कई सारे ऑप्शन आते हैं पत्तियां रब करने के लिए, मजबूत बनाने के लिए। और फॉस्फोरिक एसिड का बहुत ही कम मात्रा में स्प्रे करके भी आप पत्तियां रब कर सकते हो। तो ये सब तरीके इस्तेमाल करके आपको आपके फसल के अंदर नाइट्रोजन कंट्रोल करना ही होगा। अभी इसके ऊपर बताता हूँ, जो कि आप खास बात भी समझ सकते हो कि नाइट्रोजन, अभी कोई बंदा होता है ना भाई, मैंने करने वाला नाइट्रोजन कंट्रोल करते रहो क्या करना है, तो ऐसे बंदों के साथ क्या हो जाता है पता है क्या, वो क्या करते हैं, उल्टा नाइट्रोजन देते हैं बारिश के मौसम में, पहले से ही नाइट्रोजन ज़्यादा, ऊपर से नाइट्रोजन देते हैं, और जब उनकी फसल फ्लावरिंग स्टेज में आ जाती है तो वहाँ पे फ्लावर ड्रॉपिंग भी नाइट्रोजन के अधिक स्तर के कारण होता है, तो वहाँ पे फिर उसको दिक्कत आ जाता है, फिर सड़न चालू हो जाती है फूलों के अंदर। तो हमारे फूलों को सड़ने से कैसे रोकना है, फलों को सड़ने से कैसे रोकना है, उस वीडियो के अंदर भी इसके ऊपर ज़्यादा जोर दिया था नाइट्रोजन का, क्योंकि सड़न हो गया, कोई रोग हो गया, बारिश के अंदर आने वाला कोई कीटक हो गया, इन सब का जो भी एक मूल अगर सार कहे तो भाई नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन आपकी फसल के अंदर कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे एक और बात मैं मेंशन कर देना चाहता हूँ कि नाइट्रोजन की जो बैक्टीरिया मार्केट में मिलती है, जैसे कि पीएसबी हो गया, फॉस्फोरस सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया, जो फॉस्फोरस नेचुरली अवेलेबल करके देने वाली जो बैक्टीरिया होती है उसको पीएसबी कहते हैं। केएसबी, वैसे ही पोटेश की भी बैक्टीरिया आती है। तो आपको भूल कर भी नाइट्रोजन की बैक्टीरिया आपको जमीन के अंदर नहीं देना है, क्योंकि अगर आपने गलती से आपके जमीन के अंदर नाइट्रोजन की बैक्टीरिया दे दी और वो अगर वो मल्टीप्लाई भी हो गई आपकी जमीन के अंदर, तो आपका नाइट्रोजन आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा, आपकी गाड़ी आपके हाथ में नहीं रहेगी, फसल दौड़ने लगेगी, और जितनी ज्यादा फसल दौड़ने लगेगी आपके कंट्रोल में नहीं होगी, उतना ही ज़्यादा आपका नुकसान हो सकता है। ये आपको अभी अलग से बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आज का, आज के इस वीडियो के अंदर आपको प्रयास अच्छा लगा हो तो भाई दिल से लाइक ठोको, कुछ नई जानकारी मिली होगी। और हाँ, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना भी मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।